हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल NET JRF ADDA में। फ्रेंड्स, मैं सोनम और आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि इस क्लास के माध्यम से हम आपको teaching job, non teaching job से रिलेटेड जितने भी नोटिफिकेशन डेली बेसिस की आउट होती हैं उसको लाते रहते हैं, इंडिया के चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड नोटिफिकेशन हो। और फ्रेंड्स, आज की क्लास में तो हम बात करेंगे GUEST FACULTY के एक NEW VACANCY के बारे में। और फ्रेंड्स बता दें कि यदि आप ASSISTANT PROFESSOR के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आने वाली है। और ऐसे कैंडिडेट्स जो नेट का एग्जाम दिए हैं और नेट रिजल्ट की वेट कर रहे हैं तो उनके लिए भी बहुत अच्छी ही अपॉर्चुनिटी आने वाली है, क्योंकि आपके फ्रेंड्स इस अक्टूबर से लेकर के और दिसंबर के बीच में डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से जो यहाँ से बम्पर वैकेंसियाँ इशू होती हैं तो उनकी नोटिफिकेशन आने वाली है फ्रेंड्स। तो यदि आप भी इन सब नोटिफिकेशन को पाना चाहते हैं तो आज ही इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं NET JRF ADDA को। और फ्रेंड्स, आज की क्लास में जो हम बात करेंगे तो एक ऐसे यूनिवर्सिटी के बारे में जहां की सैलरी आपकी चालीस हज़ार से लेकर के साठ हज़ार के बीच में रहेगी ASSISTANT PROFESSOR के लिए। और जो एज लिमिट है तो इक्कीस वर्ष से लेकर के साठ वर्ष तक की है और इसमें कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है फ्रेंड्स। सबसे अच्छी बात तो ये है। तो चलिए अब इसके बारे में हम बात करते हैं। तो ये है friends university Odisha state open university Sambalpur से ये नोटिफिकेशन इशू हुई है। अब अभी आपकी पाँच सितंबर को इशू की गई है। और इसमें एम्प्लॉयमेंट नोटिस में दिया गया है कि engagement of ASSISTANT PROFESSOR, GUEST FACULTY and retired professor, retired associate professor के लिए भी इस, इसमें अपॉर्चुनिटी दी गई है। और इसमें बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ दिया गया है आपके जब नीचे दे दिएँगे तो यहाँ the last, last date of submission of application complete in, तो ये पाँच अक्टूबर तक की रहेगी फ्रेंड्स। और ये दिया है for the post of professor and associate professor के लिए, तो इसमें दिया गया है जो रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं, तो उनके लिए भी इसमें अपॉर्चुनिटी दी गई है फ्रेंड्स। बस आपकी जो एज है वो सेवेंटी ईयर से बिलो होनी चाहिए, तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कर पाएंगे। देखिए सबसे पहले दिया है for the post of professor, तो प्रोफेसर के लिए तो आपको पता ही है कि हाई क्वालिटी की एलिजिबिलिटी होती है, तो इसमें एलिजिबिलिटी आपकी पीएचडी डिग्री होनी चाहिए फ्रेंड्स। और पीएचडी में आपका कम से कम यूजीसी लिस्टेड जर्नल्स में टेन रिसर्च पब्लिकेशन हो। और उसके साथ है फ्रेंड्स जो आपकी UGC regulation two thousand eighteen appendix two table two के अकॉर्डिंग आपके जो टोटल स्कोर हैं वो वन हंड्रेड ट्वेंटी होनी चाहिए। और मिनिमम टेन ईयर का आपका टीचिंग एक्सपीरियंस हो फ्रेंड्स, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं प्रोफेसर के लिए। और ऐसे कैंडिडेट्स जो एसोसिएट प्रोफेसर के लिए वेट कर रहे हैं तो ये है इनके लिए पीएचडी डिग्री होनी चाहिए और मास्टर डिग्री में फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। एट ईयर्स का इनका भी टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। और जो पब्लिकेशन होने चाहिए, तो रिसर्च पब्लिकेशन आपके सेवन होने चाहिए। और फ्रेंड्स जो यूजीसी रेगुलेशन 2018 के टेबल टू के अकॉर्डिंग जो इनका टोटल स्कोर हो तो वो सेवेंटी फाइव होनी चाहिए। और यहाँ देखिए नीचे दिया गया for the post of assistant professor, जिसके बारे में हम हमेशा बात करते हैं, ये न्यू कैंडिडेट्स वालों के लिए है। तो GUEST FACULTY, तो इसमें फ्रेंड्स ऐसे कैंडिडेट्स जो न्यू हैं फ्रेशर के लिए भी है और ऐसे कैंडिडेट जिनकी एक्सपीरियंस है उनके लिए भी दी गई है। तो इसमें आपकी एलिजिबिलिटी है, तो एलिजिबिलिटी इसमें भी फ्रेंड्स है आपकी सेवेंटी होनी चाहिए, इससे बिलो तो आप अप्लाई कर पाएंगे फ्रेंड्स। और देखिए मास्टर डिग्री में आपके फिफ्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। और इसमें जो अदर कैटेगरी है तो उनको रिलैक्सेशन भी मिलेगी फाइव परसेंट की, ये भी नीचे हम देखते हैं दिया गया है। और फ्रेंड्स इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन हो तो आप नेट या फिर इसके similar exam SLET SET qualified किए हों, और यदि आपने ये सब क्वालिफाइड नहीं किया है तो आपके पास पीएचडी डिग्री है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। और फ्रेंड्स ऐसे सब्जेक्ट कुछ हैं जिसमें कि नेट की परीक्षा आयोजित ही नहीं की जाती है, तो उनके लिए नेट ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपका जो एनटीए है वो हर सब्जेक्ट में कंडक्ट नहीं करवाता है। तो यहाँ देखिए, और इसके अलावा फ्रेंड्स यदि आप पीएचडी किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी से किए हैं तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ दिया गया है आपके होनोरियम पचास हज़ार रुपये पर मंथ ये किसके लिए दिया गया है, retired professor at least thirty five classes per month उनको लेनी होगी महीने में, तो उनके लिए पचास हज़ार सैलरी है। और देखिए चालीस हज़ार सैलरी किसके लिए है, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए फ्रेंड्स, उनको भी मंथ में थर्टी फाइव क्लास लेनी ज़रूरी है। और ASSISTANT PROFESSOR जो गेस्ट लेक्चरर के लिए दिया गया है फ्रेंड्स, तो उनको फोर्टी क्लासेज इनकी मिनिमम है मंथ में, और एक हज़ार रुपये पर क्लासेज पर इनकी जो है वो सैलरी बनेगी। और इसके अलावा जिनके पास पीएचडी डिग्री नहीं है तो पीएचडी डिग्री वालों की है फ्रेंड्स एक हज़ार, और जिनके पास पीएचडी डिग्री नहीं है ओनली नेट क्वालिफाइड है तो उनकी भी साढ़े सात रुपये पर क्लासेज पर बनेगी। और इसके अलावा देखिए मैं मैक्सिमम एमोलमेंट आप ASSISTANT PROFESSOR with PhD की दिया गया है, तो मैक्सिमम यानी कि साठ हज़ार से ज़्यादा नहीं ले सकते हैं आप महीने का, तो आपकी साठ हज़ार बनेगी। और पैंतालीस हज़ार दिया गया है आपके विदाउट पीएचडी के, तो इस तरह हो सकती है। और इसमें दिया गया है no other allowed of financial benefits shall be allowed. और यहाँ कुछ और दिया गया है, but HOD of the concern department required to take the prior approval from the vice chancellor for the month in which he thinks the assistant professor is expected to draw more than forty thousand और विदाउट पीएचडी वालों के दिए गए हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड। और देखिए मैक्सिमम एज लिमिट है तो फ्रेंड्स आपकी सेवेंटी होनी चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट किसके लिए दिया गया है, प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए और रिटायर्ड प्रोफेसर के लिए, ASSISTANT PROFESSOR के लिए। और सिक्सटी दिया गया है जो फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं जो ASSISTANT PROFESSOR के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए है। और एज लिमिट दिया गया है to be consider as on the closing date. और सिलेक्शन प्रोसेस, तो इसमें आप सिलेक्शन ले सकते हैं फ्रेंड्स ऑनलाइन के माध्यम से भी, ऑफलाइन के माध्यम से, दोनों ही इसमें।
प्रोसीजर है अवेलेबल है। और उसके बाद आपकी इसमें जो सेकंड दिया गया है प्रोसेस के लिए स्क्रीन एप्लीकेशन की स्क्रीनिंग की जाएगी और जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे फिर उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और friends other term and condition applicable for the categories of post की तो यहाँ दी गई है फ्रेंड्स कुछ, तो ये पॉइंट ज़रूरी है आपको देखना। और ये भी दिया है यहाँ देखिए, in case retired teachers are engage they are continue up to seventy years of age subject to satisfactory performance to be reviewed periodically, तो ये भी हो सकता है पॉसिबल फ्रेंड्स आपके लिए। और यहाँ देखिए दिया है द यूनिवर्सिटी कैन टर्मिनेट देंगे, ये इसको तो देख लेना, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नीचे आते हैं eligible candidates are required to carry the forward documents, तो इनको तो डॉक्यूमेंट के लिए दिया गया है original certificate and marksheet in support of their academic qualification and other claims as per the criteria along with a self set of self attested. तो यहाँ देखिए क्या क्या सेल्फ अटेस्ट करना है, साथ में देखिए फोटो कॉपीज आप those documents की, और इसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए, एनी अदर रिलीवेंट डॉक्यूमेंट हो तो भी कर सकते हैं इसमें अटेस्ट है। और उसके साथ है the retired personnel need need to bring last per certificate and proof of the last position of designation held by them immediately before retirement, तो ये सब ज़रूरी है। और वैसे फ्रेंड्स जब इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो उसके उसमें भी आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं तो उसके फ़ोटो कॉपीज और प्लस आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी साथ में ले जाने पड़ते हैं। तो अभी तो आपकी वो, वो इंटरव्यू नहीं है, पर अभी जो ज़रूरी है तो ये सारे सेल्फ अटेस्ट करते हैं या कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो भी आपके लिए बेटर रहेगा। और देखिए डिटेल्स दिया गया है पोस्ट के लिए, तो इसमें सब्जेक्ट दिया गया, हम बात करेंगे ASSISTANT PROFESSOR की, इसकी GUEST FACULTY की। तो इसमें देखिए दिया गया है डिपार्टमेंट सब्जेक्ट की, पॉलिटिकल साइंस में आपके वन, वन पोस्ट है और, और ओडिया में वन पोस्ट है, हिस्ट्री में कोई पोस्ट नहीं है, इकोनॉमिक्स में जीरो है, इंग्लिश में भी आप इंग्लिश में टू पोस्ट हैं फ्रेंड्स, और संस्कृत में आपके टू पोस्ट हैं, और कॉमर्स में, कॉमर्स में टू पोस्ट हैं, और मैनेजमेंट में आपके थ्री पोस्ट हैं, और कंप्यूटर साइंस में फ्रेंड्स इसमें थ्री पोस्ट हैं, और दिया गया है आपके computer science including sorry computer cyber security three post दिया गया है। इस तरह टोटल आपके फोर्टीन हैं। और जो अदर सब्जेक्ट हैं तो जैसे कि रूरल डेवलपमेंट है तो इसमें टू पोस्ट हैं, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में टू पोस्ट हैं, हिंदी में थ्री पोस्ट हैं, सोशियोलॉजी में थ्री पोस्ट हैं। इस तरह आपके इधर अदर सब्जेक्ट वाले टेन पोस्ट हैं, यानी कि टेन टेन कितने हो गए ट्वेंटी ट्वेंटी फोर पोस्ट आपके ASSISTANT PROFESSOR के लिए है फ्रेंड्स टोटल। और ये जो टोटल पोस्ट सारे सब्जेक्ट की है तो ये फ्रेंड्स आपकी जो टोटल पोस्ट है वो फोर्टी सेवन हो जाएगी, ASSISTANT PROFESSOR, ASSOCIATE PROFESSOR और प्रोफेसर तीनों को लेकर के। और देखिए मोड ऑफ सबमिशन दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ भी वही चीज़ बताई गई है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही ऑफलाइन करना है तो फ्रेंड्स ये इसका एड्रेस दिया गया है, ये यूनिवर्सिटी का और स्पीड पोस्ट के द्वारा आप यहाँ पर कर सकते हैं ऑफलाइन सेंड। और इसके अलावा नीचे आएंगे तो यहाँ दिया गया है इसकी लास्ट डेट तो ऊपर भी दी गई थी पर यहाँ भी दिया गया है फ्रेंड्स। और देखिए ऑनलाइन करेंगे तो आप इसी आईडी के थ्रू करेंगे, ये आईडी दिया गया है, इस पर कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इंटरव्यू क्राइटेरिया दिया गया है, तो इसमें क्या-क्या क्राइटेरिया बनेगा, तो देखिए डोमेन नॉलेज, कॉग्निटिव डोमेन आपके टेन मार्क्स बनेंगे, interview in interaction affection domain के टेन मार्क बनेंगे, कम और कम्युनिकेशन स्किल के टेन मार्क बनेंगे, teacher attributes and work experience के टेन मार्क बनेंगे, vision and future plan for the university ten mark बनेंगे। तो इस तरह आपके जो कैंडिडेट्स होंगे उनको फिफ्टी परसेंट दिया है लेस, यानी कि कम से कम फिफ्टी परसेंट लाना अनिवार्य होगा इंटरव्यू में। तो फ्रेंड्स ये इसके लिए क्राइटेरिया है, पर जैसा कुछ फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं तो उनके पास एक्सपीरियंस भी नहीं होता है कोई, तो, तो भी आप अप्लाई कीजिए फ्रेंड्स। फिर जैसा भी अप्लाई करेंगे कैंडिडेट से कम संख्या या ज़्यादा संख्या रहेगी, फिर वैसा ही आपको फाइनल सिलेक्शन में मिलेगा मौका।
तो फ्रेंड्स आज की इतनी इन्फॉर्मेशन थी, फिर मिलेंगे आपसे न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। Thank you.